हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा शिक्षक भर्ती 2023 नए जगहों से रिक्रूटमेंट आई है। This is very fresh recruitment. आप लोगों से उम्मीद है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ना अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम ज़रूर मेंशन करेंगे, ताकि जब भी आपके डिस्ट्रिक्ट या स्टेट से रिक्रूटमेंट आए आपको पता चल पाए। बाय the way, जिन लोगों को कस्तूरबा गांधी में ही जॉब करनी है उनके लिए सूचना है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना कस्तूरबा गांधी की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अपने आसपास के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में अगर आप जॉब करना चाहते हो वहाँ से सारे वीडियोस को चेकआउट कर लीजिए, जिसके डेट बचे हैं। मुझे तो अभी याद है कि 4 से 5 स्कूल हैं जहाँ पे अभी भी डेट बाकी है, तो उन्हें जाकर जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए वन बाय वन सारी चीज़ों को हम लोग देखते हैं। सबसे पहले यहाँ से देख लो, मैं पीडीएफ ओपन कर देता हूँ और सारी जानकारी आपके साथ जो है साझा कर देता हूँ। सबसे पहले देख लीजिए किस किस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आई है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पूर्णकालिक शिक्षिका के लिए हिंदी और संस्कृत के लिए रिक्रूटमेंट आई है, बाईस हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा। आगे देखिए, विज्ञान शिक्षिका के रिक्रूटमेंट है, बाईस हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा। कला क्राफ्ट संगीत गृह शिल्प के लिए नौ हज़ार आठ सौ रुपये आपको दिया जाएगा। पूर्णकालिक शिक्षिका की बात करें तो यहाँ से एक बार फिर से देख लो, गणित की रिक्रूटमेंट आई हुई है, बाईस हज़ार रुपये पर मंथ। पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, तभी आप मैथ के लिए एलिजिबल अपने आप को पाते हो। शारीरिक शिक्षा के लिए देखिए B P Ed, C P Ed, D P Ed आदि से कोई भी किया काम हो जाएगा आपका अंठानवे सौ रुपये, नौ हज़ार आठ सौ रुपये। एक और बात, थोड़ी सी एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात कर लूँ तो 25 मिनिमम एज रखी गई है, मैक्सिमम एज रखी गई है 45 साल, यानी कि 25 से 45 के बीच में अगर आप कहीं पे हो आप अप्लाई कर सकते हो। पहली बात। दूसरी बात, टैट पास होना ज़रूरी है, यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होना ज़रूरी है, चाहे वो सी टैट हो, यूपी टेट हो, एमपी टेट हो, महाराष्ट्र टेट हो, डज नॉट मैटर, कोई भी एक टेट से पास होना ज़रूरी है। आगे देखिए, कुछ ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा आपको नीचे कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगहों पे मिलेगा, जहां से आप चाहते हो वहां से आप एलिजिबल हो जाते हो। आगे देख लीजिए कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं। आपकी जॉब जो है 11 महीने 29 दिनों तक रहेगी, कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, लेकिन मोर और लेस हर साल ये क्या करते हैं कि जो भी पहले से काम कर रहा होता है उनके सर्विस को रिन्यू कर दिया जाता है, आगे बढ़ा दिया जाता है। एक से अधिक आवेदन अगर आपको करना है तो अलग-अलग पोस्ट के लिए जो है अलग-अलग आवेदन पत्र भरना होगा। याद रखिएगा, अलग-अलग आवेदन के लिए अलग-अलग पोस्ट से ही आप आवेदन जो है कर सकते हैं, अलग पोस्ट के लिए अलग से। याद रखिएगा, साधारण डाक से आपको पोस्ट नहीं करना है, रजिस्ट्री या फिर रजिस्ट्री से या फिर स्पीड पोस्ट से आप आवेदन करेंगे, दोनों में से कोई एक को जो है यहाँ पे काम में आपको लाना है। पहली बात। दूसरी बात, अंदर ना आपको दो लिफाफे अंदर में डाल देना है। एक लिफाफा में जो है बयालीस रुपये का टिकट और दूसरे में भी बयालीस रुपये का टिकट आपको चिपका देना है, तभी आपका काम बनेगा। अंदर में मूल निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड का फोटोकॉपी और जो भी आपने ट्रेनिंग, टैट परीक्षा पास की है सारे के फोटोकॉपी, साथ में सेल्फ अटेस्टेड, याद रखिएगा सेल्फ अटेस्टेड यानी कि खुद से जो है आप अटेस्टेड कर रहे हो कि मैं ये सारी जानकारी सही से दे रहा हूँ, डेट भी मेंशन आपको कर देना है। ये वैकेंसी कहाँ से आई है? कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी मैनपुरी। मैनपुरी कहाँ पे है? यूपी में है। इस तरह से और भी जगह से रिक्रूटमेंट आती है। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात ना, इसकी आखिरी तिथि है 6 जून को। कब तक है? 6 जून तक आपको एनी how apply कर देना है। इस वीडियो को देखने के बाद कल ही जाकर आप अप्लाई कर लेना। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.